प्रदेश सरकार ने गाय के दूध खरीदने के लिए प्रति लीटर न्यूनतम चौंतीस रुपए की दर तय कर दी है। इससे राज्य के सहकारी और निजी दूध संघों को किसानों से गाय का दूध खरीदने पर प्रति लीटर चौंतीस रुपए दर देना पड़ेगा। किसानों को प्रति गाय दूध चौंतीस रुपए देने के आदेश का स्वागत करते हुए किसान सभा नेता ने कहा कि ऐसे आदेशों के पिछले अनुभव को देखते हुए सरकार को अब अपने आदेश को लागू करने के लिए उचित कदम उठाना चाहिए। इससे पहले दूध के लगातार दाम गिरने के बाद विखे पाटिल ने पुणे में बीते 22 जून को बैठक आयोजित की थी, जिसमें उन्होंने गाय के दूध के लिए न्यूनतम दर तय करने के बारे में राज्य के दुग्ध व्यवसाय विकास आयुक्त डॉक्टर श्रीकांत शिरपुरकर की अध्यक्षता में समिति का गठन किया था। इस समिति ने राज्य में तीन दशमलव पाँच बटा आठ दशमलव पाँच फैट वाले गाय के दूध के लिए प्रति लीटर चौंतीस रुपए दर लागू करने की सिफारिश सरकार को की थी। इसके अनुसार सरकार ने समिति की सिफारिशों को लागू करने का फैसला किया है। सरकार ने समिति को हर तीन महीने में दूध खरीदी की दर की समीक्षा करने का अधिकार दिया है। इससे समिति तीन महीने बाद स्थानीय और अंतर्राष्ट्रीय बाजार की स्थिति के अनुसार दूध की खरीद दर तय कर सकेगी।
महाराष्ट्राच्या दूध दर नियंत्रण समितीने दूध उत्पादक शेतकऱ्यांना प्रतिलिटर चौतीस रुपये दर द्यावा अशा प्रकारची पहिली शिफारस केली आणि राज्य सरकारने ही शिफारस मान्य करून तसे आदेश खाजगी आणि सहकारी दूध संघांना काढलेले आहेत. किसान सभेनं काढलेल्या पायी मोर्चाचा हा विजय आहे. दूध उत्पादक शेतकरी संघर्ष समितीने अशा प्रकारची प्रक्रिया महाराष्ट्रात व्हावी जेणेकरून दूध दराची निश्चिती होऊन शेतकऱ्यांची लूट थांबवावी अशी वारंवार मागणी केली होती. त्या मागणीचा हा विजय आहे. राज्य सरकारच्या ह्या पावलाचं मी स्वागत आणि अभिनंदन करतो. राज्य सरकारने काढलेल्या हे शासनादेश हे प्रत्यक्षात पाळले जातील यासाठी सतर्क राहावं लागणार आहे. पूर्वानुभव पाहता अशा प्रकारचे आदेश निघतात परंतु खाजगी संघ आणि दूध कंपन्या असे सरकारचे आदेश पाळत नाही हा अनुभव आहे. राज्य सरकारने आपले हे आदेश पाळले जातील यासाठी पुरेशी खबरदारी घ्यावी आणि शेतकऱ्यांना न्याय द्यावा.
INBCN news के लिए अक्सान सारी की रिपोर्ट।